इन दिनों सोशल मीडिया पर एक अजीब सी वॉर छिड़ी हुई है, जहां एक तरफ YouTube vs TikTok चल रहा है, वहीं दूसरी ओर TikTok को बैन करने का मुद्दा जमकर चल रहा है। इसी के चलते इस ऐप को प्ले स्टोर पर कम रेटिंग दी जा रही है और हाल ही में TikTok की रेटिंग 1.2 तक आ गई थी, क्योंकि इसे लगातार 1 स्टार दिया जा रहा था। जहां एक टाइम पर TikTok की रेटिंग 4.7 थी, जो घटकर 1.2 पर जा पहुंची थी और सब लोग मिलकर TikTok की रेटिंग घटाने में लगे हैं। लेकिन हाल ही में रेटिंग गिराने वालों की मेहनत TikTok ने बेकार कर दी है और TikTok की रेटिंग 1.2 से बढ़कर 1.6 पर आ गई है। आपको बता दें कि पिछले कई दिनों से TikTok के कंटेंट को लेकर कई सवाल उठाए जा रहे थे। हाल ही में TikTok स्टार फैजल का एक वीडियो सामने आया था, जो एसिड अटैक को प्रमोट करता हुआ दिखाई दे रहा था। वहीं कुछ दूसरे वीडियो में रेप को प्रमोट करने की कोशिश की गई थी। इसी के चलते इन दोनों ही यूजर्स को TikTok ने अपने प्लेटफॉर्म से हटा दिया था और लोग TikTok का विरोध करने लगे थे। इसकी रेटिंग को कम करने का सिलसिला चल पड़ा था। नहीं, भारत में एक मैसेज सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है, जिसमें कहा जा रहा है कि TikTok को यूज़ करना बंद करो और इसे अनइंस्टॉल कर दो, जिसके चलते TikTok की रेटिंग कम होने में भारतीय यूजर्स का बड़ा हाथ माना जा रहा है। लेकिन हाल ही में TikTok की रेटिंग वापस से बढ़ी हुई दिख रही है, जो TikTok का विरोध करने वालों के लिए थोड़ा सा शॉक कर देने वाला मामला हो सकता है। लेकिन हम आपको बता दें कि किसी भी ऐप की रेटिंग उस एप्लीकेशन के यूज़र्स के नंबर पर भी डिपेंड करती है। अगर एप्लीकेशन के यूज़र्स कम होंगे और रेटिंग नहीं दी जाएगी तो ऐप की रेटिंग कम होती है। लेकिन अगर एप्लीकेशन ने खुद में कुछ बदलाव किए हैं और नए वर्जन को लेकर आया है, नए फीचर उसमें जुड़े हैं, तो फिर से एप्लीकेशन की रेटिंग बढ़ सकती है। शायद यही वजह है कि TikTok की रेटिंग घटते हुए एकदम से बढ़ने लगी है, जो TikTok का विरोध कर रहे लोगों के लिए एक बड़ा झटका है। अब TikTok इंडिया में बैन होता है या नहीं, ये अभी नहीं कहा जा सकता।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.